नमस्कार दोस्तों, GENESIS IAS में आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं अपने करंट अफेयर श्रृंखला में बोगीबील परियोजना एवं इसका रणनीतिक महत्व तथा अन्य इससे संबंधित विश्लेषण। तो दोस्तों, सबसे पहले बोगीबील परियोजना के कुछ तथ्यों पर ध्यान देते हैं। यह एक पुल बना है ब्रह्मपुत्र नदी पर। ये इस पुल इस पुल के निर्माण में कुल 21 वर्ष लग गए हैं। इसकी शुरुआत बहुत पहले हो गई थी, आज से 21 वर्ष पहले प्रधानमंत्री देवेगौड़ा के कार्यकाल में। यह 4.9 किलोमीटर लंबा रेल रोड पुल है, अर्थात इसमें रेल की, रेल का परिवहन एवं सड़क दोनों बना हुआ है। यह असम अरुणाचल प्रदेश के बीच संपर्कों को बहुत अधिक बढ़ावा देगा और इसके निर्माण में कुल उनसठ सौ करोड़ रुपए का खर्च आया है। यह एक इंजीनियरिंग का चमत्कार जैसा कहा जा रहा है, क्योंकि ये जिन, जिस जियोग्राफिकल स्ट्रक्चर में बनाया गया है डबल लाइन रेलवे ट्रैक ये, और उसके अलावा इसका जो सड़क है वो तीन लेन का होगा, जो कि अपर डेक पर है, अर्थात ऊपर वाले भाग में। ये एक बहुत ही इंजीनियरिंग का वास्तव में एक चमत्कारिक नमूना है। ये ब्रह्मपुत्र नदी पर इस प्रकार का तीसरा रेल रोड प्रोजेक्ट है, जो कि भारत के नॉर्थ ईस्ट में कनेक्टिविटी की बहुत ज़रूरत है, उसको पूरा कर रहा है। यह असम एवं अरुणाचल प्रदेश में कनेक्टिविटी बढ़ाएगा। इसको हम ऐसे देख सकते हैं कि असम के डिब्रूगढ़ से धेमाजी जिलों के बीच 700 किलोमीटर की की दूरी तय करनी पड़ती थी, अब ये दूरी समाप्त हो जाएगी। इसी प्रकार से असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच जाने के लिए बहुत लंबी यात्राएँ करनी पड़ती थी, अब वो लंबी यात्राएँ समाप्त हो जाएगी और अरुणाचल प्रदेश, जो कि भारत के रणनीतिक महत्व की दृष्टि से बहुत ही महत्व का प्रदेश है, क्योंकि यह चीन से लगा हुआ है, वह भी रेलवे ट्रैक से जुड़ जाएगा। लागर लागर लुहान रेलवे स्टेशन जो अरुणाचल प्रदेश का है, वह भारत के मुख्य रेलवे कनेक्टिविटी से जुड़ जाएगा।
इसके अलावा ये भारत के लुक ईस्ट पॉलिसी को बढ़ावा देगा, जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव के समय में शुरू हुई थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि यह प्रोजेक्ट पूरा होने के बाद इस क्षेत्र में, नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में आर्थिक गतिविधियाँ बढ़ेंगी और जो इसका अलगाव है, जो यहाँ के यहाँ के लोगों का भारत के मुख्य भूमि से अलगाव है, वो दूर हो सकेगा। और नॉर्थ ईस्ट के लिए जो कि एक लैंड लॉक्ड एरिया है भारत का, ये बहुत समय से नेगलेक्टेड था। नेगलेक्टेड मतलब उपेक्षित। इसके कारण यहाँ से लोग, यहाँ पर अनेक प्रकार की समस्याएँ उत्पन्न हो रही थी। वो नेगलेशन, वह उपेक्षा दूर होगी और यहाँ के लोग भारत की मुख्य भूमि से जो ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ेंगे, जिससे भारत की राष्ट्रीय एकता, अखंडता सुनिश्चित होगी। अब दूसरी बात इसमें यह है कि जितना अधिक भारत की मुख्य भूमि से यहाँ के लोग जुड़ेंगे, यहाँ जो क्षेत्रीय आकांक्षाएँ हैं, सब रीजनलिज्म है, वो सब समाप्त होगा और जो एग्रेशन है, जो उग्रवाद है, वो दूर होगा। इसके अलावा ये एक त्रिपक्षीय हाईवे परियोजना चल रही है जो भारत, म्यांमार और थाईलैंड के बीच है, उसको भी गतिमान बनाएगा, क्योंकि इसे मणिपुर के रास्ते से जोड़ करके फिर म्यांमार, फिर उसके आगे म्यांमार से थाईलैंड तक रेल और रोड दोनों से जोड़ा जाएगा। यह नॉर्थ ईस्ट के विकास का एक नया द्वार खोलेगा इससे। और इसके अलावा भारत ने इसका ये लाभ उठा सकता है कि इस रेल रोड परियोजना के माध्यम से भारत के नॉर्थ ईस्ट रीजन को बांग्लादेश से ट्रांजिट मिलते हुए मुख्य भूमि से जोड़ा जाएगा, जिससे आवाजाही बहुत आसान हो जाएगी। तो यह भी एक महत्वपूर्ण लाभ होगा इस bogibil परियोजना से। और सबसे बड़ी बात यह है कि चाइना के उभार के साथ भारत के लिए ये ज़रूरी हो गया है कि वो अपने नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा कनेक्टिविटी मजबूत करे। यह निश्चित है कि चाइना डोकलाम जैसी परिस्थितियाँ आगे भी उत्पन्न करता रहेगा, तो भारत के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी तैयारियाँ पहले से करता रहे। और bogibil परियोजना भारतीय साजो सामान के परिवहन के लिए, भारत के जा नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र में विजिलेंस को बनाए रखने के लिए, सतर्कता को बनाए रखने के लिए निश्चित रूप से एक मील का पत्थर साबित होगा। इस प्रकार ये परियोजना न सिर्फ आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक रूप से भारत के लिए लाभदायक है, ये रणनीतिक रूप से भी भारत के लिए बहुत ही शानदार परियोजना साबित हो सकेगी और चीन को कंट्रोल करने में, चीन को नियंत्रित करने में ये एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगी।
सबसे बड़ी बात यह है कि इस इतिहास के निर्माण से हमें ये सीख मिलती है कि इस इसके निर्माण से हमें ये सीख मिलती है कि किस तरह से हमने नॉर्थ ईस्ट में प्रोजेक्ट्स को चलाया है। इसको बनने में 21 वर्ष लगे। स्थानीय लोगों को बहुत अधिक इसके निर्माण में जिस तरह का ध्यान देना चाहिए था, जिस तरह से उनको इसके निर्माण के समय हमें आ, उनको महत्व देना चाहिए था, ये नहीं दिया गया है। तो अब हमें ये भी आगे से ध्यान देना है कि नॉर्थ ईस्ट की ज़रूरतों के अनुसार नॉर्थ ईस्ट के लोगों को रोज़गार प्रदान करते हुए तेज़ी से तेज़ी से वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पूरे किए जाएँ। तो ये सारी बातें थी bogibil परियोजना से संबंधित दोस्तों, धन्यवाद।